हाँ भाई राम राम नमस्कार। तो क्या हो सब लोग? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे मेरे दोस्त। देखो मेरे भाई, एक एग्ज़ाम है, एक सीईटी है, जो सबसे बड़ा मुद्दा राजस्थान में भी चल रहा है कि सीईटी का क्या माहौल है सर, क्या Junior Accountant की एग्जाम समय पे होगी या पोस्टपोन्ड होगी, क्या अभी भी पोस्टपोन्ड हो सकती है? तो मेरे भाई हम देखते हैं कि आज की न्यूज़ क्या है। न्यूज़ के बारे में देखेंगे कि अपनी जो कर्मचारी चयन बोर्ड की एग्ज़ाम है, जो Junior Accountant है, इसका सबसे बड़ा रोड़ा यही है कि भाई ये सीईटी में घोषित कर दी इसको, और सीईटी में भी किन को पास किया, 15 गुना में सभी कैंडिडेट को नहीं लिया गया। सभी का मतलब ये है कि 15 गुना में ऑल कैटेगरीज को नहीं लिया गया। मुद्दा ये चल रहा है अभी तक, जो मुद्दा है उसके बारे में बता रहा हूँ भाई, ठीक है। मैं मेरी तरफ से कुछ नहीं बता रहा हूँ, जो भी मुद्दा चल रहा है उसके बारे में बता रहा हूँ कि एग्जाम पोस्टपोन की जाए। अब कोर्ट की क्या डिसीजन है इसमें? कोर्ट की डिसीजन ये आएगी कि भाई जो हाई कोर्ट की सुनवाई होने वाली थी 31 तारीख को, उसके बाद में 5 तारीख को ये कन्फर्म होगा। जो 5 फरवरी अभी आ रही है, आज 3 होगी, 3 को वीडियो बना रहा है, 5 तारीख को अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम किस नाम से है? टेलीग्राम नाम है अपनी Burdak Academy के नाम से टेलीग्राम है। अब देखो आलोक राज की एक बड़ी खबर आई है। खबर, खबर क्या है? ये आई हुई तो 7:49 पे है, 31 तारीख की आई हुई है, ठीक है, शाम के टाइम आई हुई है भाई। Burdak Academy के नाम से क्या है, टेलीग्राम है। टेलीग्राम को जाके ज्वाइन कर लीजिएगा, नहीं लिंक आपको चैट बॉक्स में मिल जाएगी, चैट बॉक्स से डायरेक्ट क्लिक कीजिए और ज्वाइन कर लीजिएगा। अब देखो ध्यान से सुनना, हर एग्जाम से पॉलिटिक्स खेली जा रही है। अभी आरएस में मान लेना मेंस में, उसमें पॉलिटिक्स खेल के लगे बच्चों की एग्जाम पोस्टपोन की गई, ठीक है, कोई बात नहीं, वो तो अच्छा काम हुआ है ना। ये मत सोचना कि सर ने मेंस पोस्टपोन करा दी भले के लिए, लेकिन ये चीज़ है ना, ये कुछ बच्चों के साथ में क्या हुआ है, धोखेबाजी इसमें हुई है। अब बच्चे क्या कर रहे हैं भाई, ठीक है, एक सीईटी एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है, एक सामान्य पात्रता परीक्षा है, तो उसमें एक क्राइटेरिया फिक्स होना चाहिए। आप जितना भी करो 30 35 40 45, उसमें एक क्राइटेरिया फिक्स हो जाए तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती। हाँ, इतने से ऊपर वाले क्या होंगे, एग्जाम के लिए पात्र होंगे, जो आगे भविष्य में जो भी एग्जाम्स आने वाली है उसके लिए पात्र होंगे। अब इस एग्जाम में क्या होने वाला है, ये एग्जाम में मतलब बड़ा ट्विस्ट हो रहा है। ट्विस्ट ऐसा हो रहा है कि अब उन्होंने आलोक राज ने क्या कह दिया, कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष ने, उन्होंने क्या बोला, इन्होंने ये बात बोली कि Junior Accountant Exam 11 फरवरी को होगा, तैयारी करें। ठीक है, आपकी बात का हम सम्मान करते हैं, आपकी बात का बिल्कुल सम्मान करते हैं कि तैयारी करें। अब बच्चे तैयारी करें, उनके माइंड में ये डिप्रेशन रहता है, जो जिनका नहीं हुआ है सीईटी में उनकी बता रहे हैं, वो तैयारी कर रहे हैं, बाकी अदरवाइज तो जो भी एस्पिरेंट है इसके लिए तैयारी कर रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं, उनकी तो बात ही क्या है। लेकिन जो ये जूझ रहे हैं बीच में कि क्या हम 15 गुना में आ सकते हैं, क्या हमको कोर्ट से कुछ डिसीजन मिल सकता है, तो भाई इनका कहने से मैं बताऊं, इनका कहने की मतलब से तो ये है कि भाई एग्ज़ाम सही समय पे होगी, कोई बदलाव नहीं होगा एग्ज़ाम में। अगर हाँ, इनके कहने के मतलब से बता रहा हूँ, मेरे मतलब से नहीं बता रहा हूँ मैं, इनका कहना यह है, इनका आशय ये निकलता है कि भाई ये एग्ज़ाम समय पे पूरी होगी। अब दूसरी बात क्या है, अब कल का ट्वीट दिखाऊँ आपको मैं, तो दूसरी बात क्या है, दूसरी बात ऐसी है कि जो इन्होंने ये बोला है कि कल यानी एक फरवरी को, भाई जाहिर सी बात है प्रदर्शन कर रहे थे बच्चे, आराम से शांति से कर रहे थे, तो एक फरवरी का भी संख्या में क्या हुआ, पीड़ित युवा साथी बोर्ड के बाहर आए, कुछ मेरे से मिले भी, इनका कहना है ये। और मेरे युवा साथियों से मेरी छोटी सी सलाह है, करो धरना नारेबाजी जो भी है, धरना प्रदर्शन कर रहे थे कि भाई एग्जाम्स को क्या किया जाए, पोस्टपोन किया जाए। भाई एक सिंपल सी बात है, हर कोई एस्पिरेंट समझता है, जब कोई एग्जाम नज़दीक आती है ना, तब दिल की धड़कनें बहुत तेज हो जाती है। हर किसी एस्पिरेंट की होती है कि भाई थोड़ी सी दो मन आगे चली जाए उन्हें तो जीव सरोस हो जाए एग्जाम के लिए। जब भी अगर दो महीने आगे भी चली जाए फिर भी एक बार तो माइंड में होता ही है, कहीं ना कहीं होता ही होगा ये बात तो। तो इनका कहना है, अब देख लो आप समझ जाओ इन बात में, आप सब मेरा आशय समझ गए होंगे, सच की राह पकड़ो तो ईश्वर भी आपके साथ होगा। जय हिंद। सीधी सी बात है, जो भी करना है शांति से कीजिए। इनका कहने का मतलब ये है, पाँच तारीख को और सुनवाई है इसकी, जो पाँच फरवरी आ रही है, इसको हाई कोर्ट की सुनवाई होगी। तो जो भी अपडेट आएगी अपनी टेलीग्राम पे भेज दी जाएगी, सबसे पहले आप देख लीजिएगा, छोटी मोटी न्यूज़ आपको वही मिल जाएगी। ऐसे ही कुछ ई ओ आर ओ को लेकर के है, जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा ई ओ आर ओ को लेकर के। जो भी एस्पिरेंट, अगर आपको एग्जाम में थोड़ा बहुत कुछ बेनिफिट मिल सके तो Burdak Academy ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए प्ले स्टोर से। वहाँ जाने के बाद आपको क्या मिलेगा, एक फ्री पीडीएफ मिल जाएगी। फ्री पीडीएफ मतलब जो राजस्थान की न्यू जीके है, न्यू ज्योग्राफी का जीके है, उसमें कुछ तथ्य लिखे हुए हैं पंद्रह बीस पेजों में, हैंड राइटिंग नोट्स हैं, आप वो जाके इंस्टॉल कीजिए और वहाँ से आप फ्री ऑफ पीडीएफ है उसको पढ़ लीजिएगा, आपके शायद बेनिफिट हो जाए उससे, ठीक है। तो बाकी ये इंपॉर्टेंट बात थी, भाई अध्यक्ष जी का ये कहना है कि एग्जाम्स जो भी आगामी एग्जाम्स हैं वो समय पे होगी सारी एग्जाम्स। अब देखो, मैंने आपको एकदम सीधी सी बात थी, जो चीज़ें आई थी, न्यूज आई थी, मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। अब बाकी हाँ, मैंने ये चीज़ पोस्टपोन्ड की इसलिए लिखी है कि पाँच तारीख को अगर हाई कोर्ट चाहे तो भर्ती को रोक भी सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आलोक राज ने ये बोल दिया है कि समय पे होगी, अगर कोर्ट का डिसीजन होता है कि रोक दिया जाए भर्ती को तो रोका भी जा सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन आप लोग क्या चाहते हैं, आप लोगों का क्या मत है, एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट छाप दीजिएगा मेरे दोस्त कि आप लोग चाहते हैं कि एग्जाम पोस्टपोन्ड हो, आप लोग चाहते हैं कि एग्जाम पोस्टपोन्ड ना हो।
ये चीज़ जरूर आप अपने कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। कोई और आपको अपडेट चाहिए तो Instagram पे जाइए, मेरे से बात कीजिएगा। Sunil Chaudhary S B B A के नाम से, सुनील चौधरी बी ए के नाम से आपके जाके सर्च कीजिएगा, मिल जाएगा। वहाँ फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। ठीक है मेरे भाई, अगर आप नए जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय भारत।